नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तुलसी को घना कैसे बनाया जाता है। बहुत से लोग ये कंप्लेंट करते हैं, शिकायत करते हैं कि उनके तुलसी का पौधा जैसे ये आप देख पा रहे हो सीधे स्ट्रेट में जाता है, यानी कि सीधा बढ़ता है लेकिन घना नहीं हो पाता। घने बनाने के लिए मैंने वैसे भी ऑलरेडी वीडियो बना रखी है दोस्तों, लेकिन आज जो आप प्लांट देख रहे हो सामने तुलसी के, इस पर हम ट्रीटमेंट करने वाले हैं। आप देख सकते हो, मैं उठा के दिखाता हूँ। ये काफ़ी हाइट में तो बड़े हो रहे हैं लेकिन घना नहीं हो रहा। और घना बनाने के लिए कौन सा तरीका है वो करेंगे। साथ साथ अगर आप ये जानना चाहते हैं तुलसी को हरा भरा और घना कैसे बनाया जाता है, कौन सी खाद देनी होती है, और तो इसके लिए ऑलरेडी वीडियो मैंने बना चुका हूँ, आप देख सकते हो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आई बटन पे भी दे दूँगा, वहाँ से आप देख सकते हो। तो चलिए इसको घना बनाने के लिए दोस्तों सिंपल सी बात है, आप इसकी प्रूनिंग कर दीजिए। मैं दिखा देता हूँ आपको। तो घना बनाने के लिए दोस्तों जहाँ से आपको ज़्यादा ब्रांच लेनी है, ज़्यादा घना बनाना, कुछ लोग होता है इतने ऊपर से घना बनाना, तो हमें नीचे से ही घना बना के चलाना है। तो क्या यहाँ से हमें ये कटना है, यहाँ से इस टाइप के, इस टाइप के। अब यहाँ से जब हमने Cutting कर दी दोस्तों, Cutting करने का ये फ़ायदा होता है दोस्तों, मल्टी ब्रांच निकलेंगे, ज़्यादा ज़्यादा ब्रांच निकलती है, टहनियाँ निकलती हैं, और जिससे पौधा हमारा पंद्रह से बीस दिन में काफ़ी घना हो जाता है। और खाद की बात करें तो इसके लिए गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट सबसे बेस्ट है दोस्तों, महीने में दो बार ज़रूर दीजिए। तुलसी के अलावा दोस्तों जो भी प्लांट आप हैबिकस ले लीजिए, गुड़हल लीजिए, चंपा लीजिए, जिसमें भी प्रूनिंग करते हो उसमें ज़्यादा ब्रांच आती है। इस बात का आपको ध्यान रखना है, जिस पौधे को फूल वाले पौधे हो या फल वाले पौधे हो, जहाँ से काटोगे वो ज़्यादा ब्रांच निकालेगा, जल ज़्यादा फल और फूल देता है दोस्तों। अब बात आती है दोस्तों, जो Cutting की है इसे भी फेंकना नहीं है, वेस्ट नहीं करना, इसको भी आप Cutting लगाना है दोस्तों। Cutting आसानी से लग जाती है, ऑलरेडी मैंने कई वीडियो में बताया हुआ है। Cutting लगाने के लिए साधारण मिट्टी लीजिए, जिस तरह हमने देख सकते हो आप पॉली बैग में तैयार कर रखी है ऑलरेडी पहले से, और एक काम से आप दो काम हो जाते हैं, यानी कि प्रूनिंग हो गई जिससे पौधा तो घना होता है, और जो Cutting की है हमने वो Cutting से पौधे तैयार हो जाते हैं। तो ऑलरेडी मैंने वीडियो में बताया बताया हुआ है कई बार शॉर्ट वीडियो में। और तरीका क्या है, जिसमें ऊपर का हिस्सा काटना, मात्र एक ब्लान यानी चार से छः इंच की Cutting लेनी है, और जैसा आप वीडियो में देख पा रहे हो इस तरह से आपको लगा देना है दोस्तों। लगा देना। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलें। पहली बार आए तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें। धन्यवाद।